प्रष्टचार के मामलों में अपनी गिरफ़तारी के पीछे की सच्चाई बताई पत्र में अर्विन केजरिवाल ने कहा कि दिल्ले के लोगों के मन में उनके गिरफतारी को लेकर कई सवाल है और उन सवालों के जवाब के लिए उन्होंने ये पत्र लिखा है आम आदमी पार्टी के कारेकरता 29 ओक्टूबर तक दिली वासियों के बीच अर्विन केजरिवाल का पत्र लेकर पहुंचेंगे मुनीर का में खास बाते हैं सीनियर सीटीजन जो महिला है वह आको आकर आसिपात दे रहा है और तो मैं समझता हूं कि आने वाले समय में जो भी एलेक्शन का समय रहेगा उसमें खूब आशिरवाद और प्यार मिल रहा है असर बीजेपी का रही है दो हजार पचीस में सरकार बीजेपी बनाएगा इतना चैलेंज लगड़ाएगा उनके कहने से क्या होता है जनता बताएगी वह तो 2015 में कह रहे थे दोजार बीस में भी कह रहे थे तो देखिए ये तो जनता का जो जनादेश होगा वो सरकार बनाएगा और लोगों की सेवा करेगा 2015 में भारी बहुनप से आमादी पार्टी जीती और 2020 में फिर दुबारा आमादी पार्टी जीती स्थानी विधायक प्रमिला टोकस ने भी इस अभियान में शामिल होकर लोगों को केजरिवाल के पत्रसों पे इस मौके पर लोगों ने अपनी समस्याओं और सुझाओं को साजा किया और नेताओं ने उनकी समस्याओं का समाधान करने का अश्वासन दिया हमारे मंत्री प्रिवैन मंत्री भाई कैलास गैलोत की पदियात्रा है और हमारी पदियात्रा यहां से सरू होगी और बरात गर से होते हुए बाबा बेकरी से होते हुए कपुरवाली गली से होते हुए और रामा मार्किट में जाके समापन होगा इसका और सिर्य अर्विंद केजिवाल जी की जो चिठी है उसको हम घर घर लेके जा रहे हैं लोगों में बहुत अच्छा मैसिज है क्योंकि लोग समझते भी हैं कि ये काम क्यों नहीं हो रहे हैं लेकिन ये काम रुकेंगे नहीं सिर्य अर्विंद केजिवाल जी के नेतरतों में काम ऐसे ही होते रहेंगे साथ उनका मक्सद कुछ और ही था पर वो अपने मक्सद में नाकाम रहें क्योंकि दिल्ली की जन्ता को सब पता है जो वो मैसिज देना चाहते हें साइद वो मैसिज लोगों में क्योंकि सुरी अर्विंद केजरिवाल जी का है लोगों में इस अभियान का उदेश दिल्ली सरकार की नीतियों और कारक्रमों के बारे में लोगों को जागरुक करना है